हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका bihar apo के जो ये कोर्स है इसके क्रैश कोर्स में। और ये केवल bihar apo के लिए नहीं, यूपी यूके जहाँ का भी आप जुडिशरी या APO का पेपर देंगे वहाँ पे आपको ये जीएस हेल्प करेगी। लेकिन अभी bihar apo को फोकस करके हम कवर करा रहे हैं, तो आप मान सकते हैं कि bihar apo के लिए ये स्पेशली डिज़ाइंड कोर्स है। तो भौगोलिक संकेतक इसमें हम डिस्कस करेंगे, काफ़ी टॉपिक डिस्कस हो चुके हैं। आप चैनल की प्लेलिस्ट bihar apo की उसमें जाके देख सकते हैं कि कौन कौन से टॉपिक हो चुके हैं। आज की क्लास में हम कुछ भौगोलिक संकेतक डिस्कस करेंगे। हालांकि ये करंट अफेयर का भी क्वेश्चन है, बट अब ये स्टैटिक पार्ट में आता जा रहा है, क्योंकि पूछा ऐसे जा सकता है कि इस जगह ये जो कर, ये जो रस कंदमाल हल्दी है ये किस स्टेट से है। तो ये स्टैटिक पार्ट में धीमे धीमे बनता जा रहा है और इससे क्वेश्चन बनने की संभावना है, तो थोड़े से हैं, आइए हम डिस्कस कर लेते हैं। कंदमाल हल्दी कहाँ से है? उड़ीसा से। कंदमाल हल्दी को जी I tag, देखिए जी I tag जो होता है उसको ज्योग्राफिकल इंडिकेशन एक्ट जो है उसके तहत प्रदान किया जाता है। और ये अभी हाल ही में परंपरा चली है कि अधिक से अधिक राज्य अपने जी I tag ले रहा है अपने उत्पादों पर। और उसका फ़ायदा क्या होता है? उसका फ़ायदा होता है कि एक पहचान बनती है उस सामान से उस स्थान की, और फिर उस सामान को आयात निर्यात करने के लिए अलग से योजनाएं बन सकती हैं और भी बहुत कुछ हो सकता है। तो इसलिए जी I tag पर ज़्यादा से ज़्यादा कहीं कहीं तो विवाद भी हो रहा है कि किस राज्य को किस चीज़ का जी I tag मिल रहा है। जैसे एक ही चीज़ पर दो राज्यों में निर्माण हो रहा है और दोनों ने जी I tag के लिए आवेदन कर दिया है, तो ऐसी स्थिति भी हो रही है। लेकिन हमको उससे नहीं जाना, हमको ये देखना है कि कौन सी चीज़ कहाँ की फेमस है। तो ये दो तरीके से क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है आपसे कि जी I tag का किसने लिया है, या ये पूछ लें कि कंदमाल हल्दी कहाँ की फेमस है। ठीक है, तो कंदमाल हल्दी का जी I tag किसे मिला है? उड़ीसा को। रसगुल्ला, रसगुल्ला का जी I tag किसे मिला है? उड़ीसा को। तालों का जी I tag, शहर के ताले, तालों का जी I tag किसे मिला है? डिंडीगुल, तमिलनाडु। डिंडीगुल को मिला है जो तमिलनाडु राज्य में है। ठीक है, इरोड हल्दी का जी I tag किसे मिला है? तमिलनाडु को। सिल्क साड़ी का जी I tag किसे मिला है? तमिलनाडु को। सांगली हल्दी का जी I tag किसे मिला है? महाराष्ट्र को। अल्फांसो आम का जी I tag किसे मिला है? महाराष्ट्र को। कुल्लू सॉल का किसे मिला है? हिमाचल प्रदेश को। काला जीरा हिमाचल प्रदेश। चूली तेल, चूली तेल को किस किसे मिला है? हिमाचल प्रदेश को। बारंगल की दरी का किसे मिला है? तेलंगाना को। बारंगल की दरी का किसे मिला है? तेलंगाना को। आदिलाबाद की डोकर क्राफ्ट का किसे मिला है? तेलंगाना को। कड़कनाथ मुर्गा, कड़कनाथ मुर्गा किसे मिला है? मध्य प्रदेश, झाबुआ। झाबुआ जगह पर कड़कनाथ मुर्गा होता है मध्य प्रदेश को, ये मुर्गे की एक वैरायटी है। बोसासोल चावल का किसे मिला है? असम को। बोकासोल, बोसासोल चावल और बोकासोल ये दोनों किसे मिले हैं? असम को। बनारसी साड़ी का किसे मिला है? बनारस को, नाम से ही पता चल रहा है। बाबा बुंदिरगिस कॉफ़ी कर्नाटक को। देखिए कॉफ़ी अलग अलग राज्यों ने अलग अलग कराई है। यहीं पे आपको तीन कॉफ़ी मिल जाएंगी। बाबा बुंदरगिस कॉफ़ी कर्नाटक को, चिकमंगलूर अरेबिक कॉफ़ी कर्नाटक को, कुर्ग अरेबिका कॉफ़ी कर्नाटक को, और आ, वायनाड रोबस्टा कॉफ़ी केरल को, ठीक है।
निश्चित रूप से जो है आपके गाँव में और
सिरसी सुपारी कर्नाटक को, ठीक है। मयूर गुड़, मयूर गुड़ किसे मिला है? केरल को।
विषम परिस्थितियाँ मिल गई हैं अभी।
वृक्ष नीलांबर टीक, कोई चीज़ होती होगी वृक्ष नीलांबर टीक, किसे किसे मिला है?
बढ़ावा।
केरल को। तिरुर पान, तिरुर पान ये पूछा भी जा चुका है, अभी हाल ही में एक एग्जाम में पूछा गया था, शायद रेलवे के एग्जाम में पूछा गया था, किसे मिला है? केरल को। अराकू कॉफ़ी, ठीक है, अभी आपने ऊपर कॉफ़ी पढ़ी तब देखिए यहाँ भी आ गई। अराकू कॉफ़ी आंध्र प्रदेश को। जीरा फूल छत्तीसगढ़ को। छऊ मुखौटा पश्चिम बंगाल को। गोविंद भोग चावल पश्चिम बंगाल को। कोल्हापुर चप्पल महाराष्ट्र को, नाम से ही पता चल रहा है कोल्हापुर कहाँ है? महाराष्ट्र में। अब ये बिहार के आ गए हैं, बिहार ने किस किस में जी I tag लिया है ये आप स्पेशल रूप से याद कर लीजिए, क्योंकि ये तो आपसे पूछे ही जा सकते हैं। हो सकता है ऐसा क्वेश्चन पूछ दें कि कोई चार चीज़ें बताइए जिसमें बिहार को जी I tag मिला है, तो इनको आप इस तरीके से भी याद कर लीजिए। कतरनी चावल, मगही पान, शाही लीची, जरदालू आम और सिल्वा खाजा। कतरनी चावल, मगही पान, शाही लीची, जरदालू आम और सिल्वा खाजा, इन सब में किसको मिला है? बिहार को। वुडन प्रिंटिंग ब्लॉक में मिला है पेठापुर गुजरात को। ग्रीन टी और वाइट टी, इन दोनों में किसको मिला है? दार्जिलिंग। दार्जिलिंग में चाय होती है, उससे आप याद कर सकते हैं। ग्रीन टी और वाइट टी दोनों में किसको मिला है? दार्जिलिंग को। पंच तीर्थम प्रसाद, इसमें किसका मिला है? पलानी मंदिर तमिलनाडु को, ठीक है। तिरुभुवनम सिल्क साड़ी तमिलनाडु। चुनार बलुआ पत्थर उत्तर प्रदेश। ताल होपान मियो पाची मिजोरम। और भारत का जी I tag store कहाँ खुला है? गोवा में। जी I tag store कहाँ खुला है? गोवा में। भारत का सबसे पहला जी I tag किसे मिला था, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो दार्जिलिंग की चाय को मिला था, और दार्जिलिंग कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। तो भारत में जी I tag जो संस्था देती है उसका स्लोगन क्या है ये भी पूछा जा सकता है। अतुल्य भारत की अमूल्य निधि, अतुल्य भारत की अमूल्य निधि, ठीक है। तो ये तो हो गया जी I tag. यहाँ पर हम कुछ और आपसे उद्योग धंधे व स्थान डिस्कस कर लेते हैं, ये जगह पूछी जा सकती है इनकी, तो ये छोटा सा टॉपिक है, इसी में जोड़ लेते हैं इसको। Tata iron and steel company Jamshedpur Jharkhand में है। कहाँ है? Tata iron and steel company. आपसे इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा। टिस्को कहाँ है, या ये पूरा नाम पूछ दिया जाएगा। Tata iron and steel company तो जमदे जमशेदपुर में है, झारखंड में। और जमशेदपुर किस नदी के किनारे है? तो जमशेदपुर स्वर्ण रेखा नदी के किनारे है, ठीक है। नदियों के किनारे कौन से नगर बसे हैं, इनका एक वीडियो हमारे चैनल पर आ चुका है, पहले आप उसे देख सकते हैं, ठीक है। Visvesvaraya iron and steel company Shimoga में है, कर्नाटक में, भद्रावती नदी के किनारे है शिमोगा। भिलाई स्टील प्लांट उन्नीस सौ पचपन में बना था, दुर्ग छत्तीसगढ़ में है। राउरकेला स्टील प्लांट ये जर्मनी के सहयोग से उन्नीस सौ पचपन में बना था, सुंदरगढ़ उड़ीसा में है। ये अधिकतर जो प्लांट है वो उन्नीस सौ पचपन में क्यों लगाए गए थे? क्योंकि उन्नीस सौ पचपन में हमारी द्वितीय पंचवर्षीय योजना चल रही थी और जिसका मुख्य फोकस था उद्योग, ठीक है।
अब आइए Durgapur steel plant. Durgapur steel plant का, का यू एस ए के सहयोग से लगा है, बर्धमान नामक जगह पर है, पश्चिम बंगाल में। आपसे ऐसे भी पूछा जा सकता है, हालांकि आउटडेटेड क्वेश्चन है लेकिन फिर भी रिपीट कर सकते हैं कि राउरकेला स्टील प्लांट किसके सहयोग से लगा है, तो जर्मनी के सहयोग से। दुर्गापुर स्टील प्लांट किसके सहयोग से लगा है, तो यू एस ए के सहयोग से। बोकारो स्टील प्लांट किसके सहयोग से लगा, तो यू एस एस आर के सहयोग से। हजारीबाग झारखंड में है। विशाखापत्तनम स्टील प्लांट उन्नीस सौ इकहत्तर में विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में है। तो इस तरीके से ये दो टॉपिक हमने इसमें कवर कर लिए हैं, इनको आप बहुत अच्छे से तैयार कर लीजिए। हर दिन सुबह दस बजे क्लास हो रही है आपकी यहाँ पर LAW GYAN पे, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि कोई क्लास आपकी मिस ना हो, क्योंकि एक क्लास से भी आपके पाँच से दस नंबर के क्वेश्चन आ सकते हैं bihar apo में, और आप अगर कोई अदर एग्जाम दे रहे हैं तो उसमें भी इससे क्वेश्चन अच्छे आएंगे। आप इतना सहयोग कर सकते हैं इस फ्री क्लास के बदले कि आप चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल के वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ता, ताकि ज़्यादा लोगों तक पहुँचे, और जितने ज़्यादा लोगों तक पहुँचेगा मैं उतना ही ज़्यादा अच्छे से अच्छा कंटेंट आपके लिए लेकर आता रहूँगा। Bye bye.
हाँ हाँ, नहीं, उसमें उसमें ये आप पहले।